knowthefundamentals channel में आपका फिर से स्वागत है। आज हम हिंदी की मात्राएं समझेंगे। Hindi Varnamala को हमने पहले भी कवर किया है पिछले वीडियोस में। अगर आपने वो वीडियोस देखे नहीं हैं तो उनके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये video. Hindi Varnamala को दो भागों में बांटा गया है। पहला भाग है स्वरमाला, दूसरा भाग है व्यंजनमाला। मात्राएं स्वर की ही होती हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं स्वरमाला में कौन-कौन से वर्ण हैं। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अम, अहा। आइए इन सब की मात्राएं देखते हैं। अ की कोई मात्रा नहीं होती, ये व्यंजनों को पूरा करने के लिए यूज किया जाता है। ये है आ की मात्रा। एक सीधी रेखा अक्षर के बाद में लिखी जाती है। ये है छोटे ई की मात्रा, ये अक्षर के ठीक पहले लिखा जाता है। ये है बड़ी ई की मात्रा, ये अक्षर के ठीक बाद में लिखी जाती है। ये है छोटे ऊ की मात्रा, ये अक्षर के नीचे लिखी जाती है। ये नीचे से ऊपर की ओर मुड़ी हुई रहती है। ये है बड़े ऊ की मात्रा, ये अक्षर के नीचे लिखी जाती है। ये ऊपर से नीचे की ओर मुड़ी हुई होती है। ये है री की मात्रा, ये भी अक्षर के नीचे लिखी जाती है। ये इंग्लिश अल्फाबेट सी जैसी दिखती है। ये है ए की मात्रा, ये अक्षर के ऊपर लिखी जाती है, एक स्लैंटिंग लाइन जैसी होती है। ये है ए की मात्रा, ये भी अक्षर के ऊपर लिखी जाती है, इसमें दो स्लैंटिंग लाइन जैसी होती है। ये है ओ की मात्रा, ये अक्षर के ठीक बाद में लिखी जाती है, इसमें एक सीधी लाइन होती है और एक स्लैंटिंग लाइन ऊपर की ओर होती है। ये है औ की मात्रा, ये भी अक्षर के ठीक बाद में लिखी जाती है, इसमें एक सीधी रेखा होती है और दो स्लैंटिंग लाइन होती है ऊपर की ओर। ये है अम की मात्रा, ये एक बिंदु जैसी होती है और अक्षर के ऊपर लिखी जाती है। ये है आहा की मात्रा, ये अक्षर के तुरंत बाद में लिखी जाती है और इसमें दो बिंदु होते हैं। तो देखा आपने किस तरीके से हिंदी की मात्राएं होती हैं। चलिए एक बार फिर से रिवीजन कर लेते हैं। अ की कोई मात्रा नहीं होती। ये है आ की मात्रा, छोटे ई की मात्रा जो हमारे लेफ्ट हैंड की फ्रेंड होती है। ये है बड़ी ई की मात्रा जो हमारे राइट हैंड की फ्रेंड होती है। छोटे ऊ की मात्रा, बड़े ऊ की मात्रा, री की मात्रा, ए की मात्रा, ए की मात्रा, ओ की मात्रा, औ की मात्रा, अम की मात्रा और आहा की मात्रा। आइए अब समझते हैं किस तरीके से सब मात्राएं लिखी जाती हैं। ये हमारे पास अक्षर है क। हम देखेंगे किस तरीके से सभी मात्राएं इस अक्षर के साथ लगती हैं और किस तरीके से इस अक्षर की ध्वनि या स्वर बदलती है। सबसे पहले मात्रा है हमारे पास आ की मात्रा। जैसे कहा था वो अक्षर के ठीक बाद में लगती है और एक सीधी रेखा जैसी होती है। इस तरीके से बनती है आ की मात्रा। क में आ की मात्रा मिलने से बनता है का। आ के बाद बारी आती है छोटे ई की मात्रा की, जो अक्षर के ठीक पहले लगती है। इस तरीके से लगती है छोटी ई की मात्रा। क में छोटी ई की मात्रा से क की ध्वनि बदलकर की बन जाती है। छोटे ई के बाद बारी आती है बड़े ई की मात्रा, जो अक्षर के ठीक बाद में लगती है। तो देखते हैं किस तरीके से लगती है। इस तरीके से बनती है। क में बड़ी ई की मात्रा से क का स्वर बदलकर की बन जाता है। बड़े ई के बाद बारी आती है छोटे ऊ की मात्रा की। ऊ की मात्रा अक्षर के ठीक नीचे लिखी जाती है और ये और ये नीचे से ऊपर की तरह इस तरीके से बनती है। इस तरीके से ऊ की मात्रा बनती है। छोटे ऊ के बाद बारी आती है बड़े ऊ की मात्रा की। क में बड़े ऊ की मात्रा इस तरीके से बनती है। क में बड़ी ऊ की मात्रा लगने से स्वर हो जाता है कू। बड़े ऊ की मात्रा के बाद आती है री की मात्रा, वो भी अक्षर के ठीक नीचे बनती है और वो इंग्लिश अल्फ़ाबेट सी जैसी होती है।
क में री की मात्रा से अक्षर बन जाता है क्री। री के बाद बारी आती है ए की मात्रा की। वो अक्षर के ठीक ऊपर लगती है और एक स्लैंटिंग लाइन जैसी होती है। इस तरीके से बनती है। क में ए की मात्रा से स्वर हो जाता है के। ए के बाद बारी आती है ए की मात्रा की। वो भी अक्षर के ठीक ऊपर लगती है और उसमें दो स्लैंटिंग लाइन होती है इस तरीके से। ए की मात्रा के बाद बारी आती है ओ की मात्रा की। वो अक्षर के ठीक बाद में लगती है और इस तरीके से लिखी जाती है। क में ओ की मात्रा से अक्षर बन जाता है को। ओ की मात्रा के बाद बारी आती है औ की मात्रा। किस तरीके से लिखी जाती है? वो भी अक्षर के बाद में होती है, जिसमें दो स्लैंटिंग लाइन और एक सीधी लाइन इस तरीके से होती है। क में औ की मात्रा लगने से अक्षर बन जाता है कौ। कौ के बाद बारी आती है अम की मात्रा की। वो भी अक्षर के ऊपर एक बिंदु जैसी बनती है। क में अम की मात्रा लगने से बन जाता है कम। अम के बाद आखिरी मात्रा है अह की, जो अक्षर के ठीक बाद में लगती है और दो बिंदु जैसी बनती है। क में अह की मात्रा लगने से बन जाता है कहा। इस तरीके से हमारी पूरी मात्राएं पूर्ण हुई। आशा है आपको ये video पसंद आया होगा और आपको हिंदी की सभी मात्राएं अच्छे से समझ में आई होगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। धन्यवाद।